On page S E O, off page S E O, इन दोनों के बारे में आपने सुना तो होगा, लेकिन अगर इनके बारे में डिटेल में जानकारी नहीं है तो ये वीडियो आपके लिए है। और क्या ये दो ही तरह के seo होते हैं या फिर कोई और भी होते हैं, पूरी जानकारी इस वीडियो के अंदर जो है मैं आपको देने वाला हूं। तो अगर आप स्लोली ग्रेजुअली हम जो है प्रैक्टिकल की तरफ बढ़ रहे हैं, अभी पूरा फंडामेंटल्स क्लियर कर रहे हैं। अगर आप भी seo में जो है एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, बिल्कुल बेसिक से एक्सपर्ट तक लेके जाना चाहते हैं अपने नॉलेज को, तो आप जो है हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारी इस प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए। और अगर इससे पहले वीडियो आपने नहीं देखे उनको भी देख ले, because अगर आपका फाउंडेशन लेवल क्लियर हो जाएगा तो आपको seo में प्रो लेवल पे आने में कोई रोक नहीं सकता है। तो चलिए आज के वीडियो को एंड तक देखते हैं। और मेरा नाम है मंजीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल digital manjit. तो गाइस सबसे पहले हम बात करते हैं जो लास्ट वीडियो में हमने कवर अप किया था, उसमें हमने बात करी थी black hat S E O, white hat S E O, वो दो टेक्निक्स थी। और आज जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है टाइप्स ऑफ seo. तो दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है, वो टेक्निक्स हैं और ये आपके टाइप्स हैं। और टाइप्स के जितने भी टाइप्स होते हैं उसमें हम दोनों ही टेक्निक का इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे फिर वो आपका व्हाइट हैट या फिर ब्लैक हैट या ग्रे हैट, जो भी आप कंसीडर कर सकते हैं। तो चलिए आज के हमारे इस वीडियो के टॉपिक के ऊपर फोकस करते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है On page seo किसे कहते हैं और off page seo किसको कहते हैं। तो चलिए स्टार्ट विद कर, करते हैं हम on page S E O. On page S E O, जैसे कि इसका नाम है on page seo, यानी कि जो चीज हमारे कंट्रोल में है, जिसमें कस्टमाइजेशन, एडिटिंग हम खुद कर सकते हैं, that is called on page S E O. अब on page seo में क्या क्या हमें करना होता है, तो पहली चीज तो आपको कंटेंट ऑप्टिमाइज करना होता है, जो आगे चल के don't worry इनके बारे में आगे नहीं समझ में आ रहा अभी तक, कोई दिक्कत नहीं, सिर्फ समझ लो। आगे हम जब प्रैक्टिकल करेंगे तब आपको डिटेल में अच्छे से इसको भी समझ में आ जाएगा कि ऑप्टिमाइजेशन कंटेंट को किया कैसे जाता है। सो, यहां पे पहला होता है कंटेंट ऑप्टिमाइजेशन, फिर आपका इमेज ऑप्टिमाइजेशन, then उसके बाद में आपके जो है यहाँ पे एच टी एम एल स्ट्रक्चर, यानी कि जो भी आपका पेज का लेआउट है वो यूजर फ्रेंडली होना चाहिए, उसके बारे में बात करेंगे यहाँ पे, आगे प्रैक्टिकल करेंगे हम। उसके बाद में टाइटल, जो पेज का जो टाइटल है, टाइटल के ऊपर में पूरा प्रॉपर तरीके से ऑप्टिमाइज करना, उसको जो आपका पेज का यू आर एल है उसको ऑप्टिमाइज करना, फिर जो आपके इंटरलिंकिंग है उनके पास उनका ऑप्टिमाइजेशन पूरा यहां पे डिटेल में करना। तो ये सब कॉन्सेप्ट जो है ये आपके कहलाते हैं on page seo में, यानी कि इन जो भी अभी चीजें मैंने बोली इन सभी को हम कंट्रोल करते हैं, हम उसके अंदर जो भी एडिटिंग कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं, उसमें कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। तो ऐसे कॉन्सेप्ट को हम कहते हैं on page seo.
Now let's talk about what is off page S E O. तो off-page SEO की बात करें तो off-page SEO के अंदर हमारे पास में, जैसा कि इसका नाम है ऑफ पेज, यानी कि हम अपनी वेबसाइट पे कुछ नहीं करते, अपनी वेबसाइट के लिए उस पर ट्रैफिक को लेकर आने के लिए हम दूसरों की जो वेबसाइट्स हैं या दूसरे जो प्लेटफॉर्म्स अवेलेबल हैं वहां पर जो है हम कुछ टास्क परफॉर्म करते हैं, जिससे कि हमारी वेबसाइट के ऊपर में यहां पर ट्रैफिक जो है वो इंक्रीज हो। ऐसे मेथड को हम कहते हैं off-page SEO, जिसमें पहला आपका आता है बैकलिंक क्रिएट करना। बैकलिंक की बात करें तो बैकलिंक कई तरीकों से क्रिएट किए जा सकते हैं। हम किसी दूसरे की वेबसाइट के ऊपर में कंटेंट पोस्ट कर सकते हैं, उससे बैकलिंक, जिसको हम गेस्ट पोस्टिंग भी कह सकते हैं, या फिर कुछ ऐसे प्लेटफॉर्म बनाए गए हैं जहां पर हम अपने पब्लिकली जो है उसको कंटेंट को क्रिएट कर सकते हैं और वहां से बैकलिंक जो है वो जनरेट कर सकते हैं। फिर आपका जो है यहां पर डोमेन अथॉरिटी को इंक्रीज करना। अब डोमेन अथॉरिटी कैसे इंक्रीज होगी, don't worry about this, हम जो है आगे जब प्रैक्टिकल चीजें करेंगे वहां पर जो है हम एक एक टॉपिक को बहुत ही डिटेल के अंदर कवर करेंगे। फिर आपका सोशल मीडिया जो प्रेजेंस है उसको इंक्रीज करना। क्यों इंक्रीज करना? क्योंकि वहां से भी आपकी वेबसाइट पे बैकलिंक्स मिलेंगे आपको, वहां से भी आपकी वेबसाइट के ऊपर में ट्रैफिक आएगा। तो ये सारा जो कॉन्सेप्ट है वो आपका कहलाता है off-page SEO, यानी कि जहां पर हम थर्ड पार्टी प्लेटफॉर्म्स का इस्तेमाल करके अपनी वेबसाइट के ऊपर में ट्रैफिक को रीडायरेक्ट कर कर लेकर आते हैं, ऐसे कॉन्सेप्ट को हम off-page SEO कहते हैं। अब यहां पर कई लोगों का सवाल होगा कि सर ये दो ही तरह के seo नहीं है, एक और seo भी होता है जिसको हम कहते हैं टेक्निकल seo. तो टेक्निकल seo के लिए डेफिनेटली मैं आपको डिटेल में नेक्स्ट वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। तो आज के इस वीडियो के लिए इतना ही। I hope कि आपको on page SEO और off page SEO का डिटेल नॉलेज मिल गया होगा, फंडामेंटल्स क्लियर हो गए होंगे। तो जब हम प्रैक्टिकल करेंगे तो आपको कोई भी डाउट नहीं रहेगा कि हम ऑन पेज कर रहे हैं या ऑफ पेज कर रहे हैं। फिर मिलता हूं एक और नए अमेजिंग वीडियो के साथ में। Till then stay safe, good bye.